हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आप sbi में dd बनवाना चाहते हैं या फिर कहे demanddraft बनवाना चाहते हैं तो आपको ये sbi का ये demanddraft का ये फॉर्म भरना होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं state bank of India. आप sbi के जिस ब्रांच में आप dd बनवा रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ आप लिखेंगे। डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। एप्लीकेंट्स नेम, यहाँ जो है आपको अपना नेम यहाँ आपको लिख देना है। आप जिस व्यक्ति के नाम पे या जिस फर्म के नाम पे आप dd बनवा रहे हैं वो नाम यहाँ आपको लिखना है। आप जिस sbi के जिस ब्रांच में आप dd बनवा रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ आप लिख देंगे। जितने अमाउंट के आप dd बनवा रहे हैं वो अमाउंट यहाँ वर्ड्स में यहाँ आपको लिखना है। आप dd बनवा रहे हैं तो यहाँ आपको ड्राफ्ट पे टिक करना है। जितने अमाउंट की आप dd बनवा रहे हैं वो अमाउंट यहाँ आपको लिखना होगा। एक्सचेंज, यहाँ मैं आपको एक्सचेंज के बारे में बताना चाहूँगा। dd बनवाने के लिए बैंक जो है कुछ चार्जेस लेते हैं, तो इसलिए जो है यहाँ बैंक के अधिकारी यहाँ वो चार्जेस लिख देंगे। अमाउंट के साथ मिलकर और एक चार्जेस के साथ जोड़कर जो टोटल अमाउंट बनेगा वो यहाँ बैंक के अधिकारी लिख देंगे। इसमें आपको कुछ नहीं करना है। फिर आप इधर आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं state bank of India. आप sbi के जिस ब्रांच में आप dd बनवा रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ आप लिख देंगे। डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। In favour in block letters, आप जिस व्यक्ति के नाम पे या जिस फर्म के नाम पे आप dd बनवा रहे हैं वो नाम यहाँ आपको लिखना है। जितने अमाउंट का आप dd बनवा रहे हैं उस अमाउंट को यहाँ वर्ड्स में यहाँ आपको लिखना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं पेएबल एट ब्रांच। आप ये जो dd बनवा रहे हैं उसकी पेमेंट किस ब्रांच में हो वो ब्रांच का नेम यहाँ आप लिख देंगे। पैन नंबर, यहाँ जो है आपको अपने पैन कार्ड का पैन नंबर यहाँ आपको लिख देना है। सिग्नेचर ऑफ द एप्लीकेंट, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद आप यहाँ आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं अमाउंट, आप जितने अमाउंट की dd बनवा रहे हैं वो यहाँ आप लिख देंगे। एक्सचेंज, dd बनवाने के लिए बैंक जो है कुछ चार्जेस लेती हैं तो वो चार्जेस जो है यहाँ बैंक के अधिकारी लिख देंगे। फिर अमाउंट के साथ और चार्जेस के साथ जोड़कर टोटल अमाउंट क्या बनता है वो यहाँ बैंक के अधिकारी लिख देंगे। इसमें आपको कुछ नहीं करना है। Name and address of the applicant, यहाँ जो है आपको अपना नेम लिख, आपको अपना एड्रेस यहाँ आपको लिख देना है। सिग्नेचर ऑफ द एप्लीकेंट, यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। फॉर ऑफिस यूज, ये वाला पोर्शन बैंक के अधिकारी भरेंगे, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद आपको इस फॉर्म को पीछे करना है। आप dd जो है चेक के ज़रिए बनाने वाले हैं तो यहाँ जो है आपको अपना बैंक का नेम यहाँ लिख देना है। फिर यहाँ जो है आपको अपने ब्रांच का नेम यहाँ लिख देना है। यहाँ जो है आपको अपने चेक का चेक नंबर यहाँ आपको लिख देना होगा। यहाँ आपको डेट लिख देनी है। जितने अमाउंट की आप dd बनवा रहे हैं वो यहाँ आप लिख देंगे। फिर आप जितने अमाउंट की dd आप बनवा रहे हैं वो अमाउंट यहाँ आप लिख देंगे। फिर आप यहाँ आएंगे, डिटेल ऑफ चेक, आप चेक के ज़रिए dd बनवा रहे हैं तो यहाँ जो है आपको अपने बैंक का नेम साथ में ब्रांच का नेम लिखना है। यहाँ जो है आपको अपने चेक का चेक नंबर यहाँ आपको लिख देना है। अमाउंट, यहाँ जो है आपको अपना अमाउंट लिख देना है, यानी कि आप जितने अमाउंट की dd बनवा रहे हैं वो अमाउंट यहाँ आप लिखेंगे। फिर आप जितने अमाउंट की dd बनवा रहे हैं वो यहाँ आप लिख देंगे। ये सारी चीज़ें आप इस फॉर्म में भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आया पसंद तो यार लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।